ये Protector आपको bijili कम या ज्यादा होने पर तो बचाएगा ही, लेकिन उसके साथ साथ आपको बताएगा कि अपने कितने यूनिट्स इस्तेमाल किए हैं। इसके जरिए कैसे आप leakage प्रोटेक्शन कर सकते हैं, इसके जरिए कैसे आप अपने घर की bijili की ओवर एंड Under Voltage की प्रोटेक्शन कर सकते हैं, इसमें कैसे आप करंट एम्पीयर की प्रोटेक्शन कर सकते हैं और इसके अंदर कौन कौन से features हैं देखें इस वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम। हमारा YouTube channel SmartWays Security and Technology पर खुश आमदीद। आज मैं इस Tomzn breaker की अनबॉक्सिंग करता हूं और आपको बताता हूं इसके जरिए कैसे आप अपनी bijili की प्रोटेक्शन कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसके अनबॉक्सिंग करते हैं। ये है Tomzn company का leakage voltage current protector, जो बहुत ही अच्छी पैकिंग और अच्छी क्वालिटी में आता है। इसके ऊपर एक छोटी सी स्क्रीन लगी है, नीचे बटन्स लगे हुए हैं, इसके साथ में सायरन का आइकन और स्पीकर भी लगा हुआ है, जहां से इसकी आवाज भी आती है। इसके ऊपर वाले हिस्से में आप अपनी bijili की इनपुट वायर जो कि लाइव और न्यूट्रल के कनेक्शन कर सकते हैं और नीचे वाले हिस्से में आउटपुट वायर के लाइव और न्यूट्रल वायर के कनेक्शन कर सकते हैं। इसकी बॉडी भी प्रीमियम क्वालिटी की बनी हुई है और आप इसको बासानी से अपने डीपी बॉक्स में लगा सकते हैं। अगर किसी कस्म का कोई फॉल्ट आ जाता है तो यहाँ इस इंडिकेटर लाइट ऑन होगी, जो कि overvoltage होने की सूरत में यहाँ इसकी लाइट ऑन होगी। Undervoltage होने की सूरत इसके नीचे इसकी लाइट ऑन होगी। अगर एम्पियर का इश्यू होता है तो यहाँ पर इसकी लाइट ऑन होगी और इसके नीचे leakage, यानी कि अगर किसी को करंट लग गया या कोई leakage हुई है तो ये लाइट ऑन होगी और इसके नीचे पल्स की लाइट ब्लिंक करेंगी। कनेक्शन करने के बाद जैसे ही मैं इसको पावर देता हूं तो इसका डिस्प्ले ऑन हो जाएगा और इधर पावर ऑन डिले का काउंट डाउन टाइम शुरू हो चुका है, जो कि 10 सेकंड के बाद हमारे बल्ब को आउटपुट देगा। हमारे बल्ब को इसने ऑन कर दिया है और अब हम इसको बटन के जरिए ऑफ कर सकते हैं और बटन के जरिए इसे ऑन भी कर सकते हैं। डिस्प्ले में सबसे पहले बता रहा है कि कितने Voltage चल रहे हैं, उसके नीचे बता रहा है कि कितने एम्पियर चल रहे हैं। अगर मैं सेट वाले बटन को दबाता हूं तो यहां पावर बताएगा कि कितने वॉट का लोड हमारा चल रहा है। दोबारा सेट वाले बटन को दबाता हूं तो यहां एनर्जी बताएगा, यानी कि कितने यूनिट्स इस्तेमाल हो गए हैं। यहां पर यूनिट्स तब कंज्यूम होते हैं जब आपका 1000 का लोड एक घंटा चलेगा तो तब एक यूनिट्स कंज्यूम होगा। अगर अपने यूनिट्स चेक करने हैं तो आप हैवी लोड डालकर चेक कर सकते हैं। अगर दोबारा सेट वाले बटन को दबाता हूं तो यहां पावर फैक्टर बताएगा।
इसकी सेटिंग्स करने के लिए आपको सेट वाले बटन को पाँच सेकंड तक दबाएँगे तो यहाँ सबसे पहले पावर ऑन डिले टाइम की सेटिंग ये बताती है कि पावर ऑन होने पर ब्रेकर कितने सेकंड में खुद ब खुद ऑन हो जाएगा। फिर आप अप एंड डाउन वाले बटन को दबाकर इसमें नंबर सेट कर सकते हैं। सेट वाले बटन को दबाता हूँ तो यहाँ पर ये OVER VOLTAGE प्रोटेक्शन वैल्यू बताएगा कि कितने ज़्यादा वोल्टेज आते हैं तो ये हमारे लोड को बंद कर देगा। फिर आप अप एंड डाउन वाले बटन को दबाकर नंबर सेट कर सकते हैं। दोबारा सेट वाले बटन को दबाता हूँ तो यहाँ पर OVER VOLTAGE रिकवरी वैल्यू का ऑप्शन है, यानी कि जब वोल्टेज लेवल हाई से नॉर्मल रेंज पर वापस आ जाए तो तब ब्रेकर को किस वोल्टेज लेवल पर खुद ब खुद ऑन होना चाहिए। नेक्स्ट है over voltage protection action time in second, कि जब वोल्टेज लेवल हाई हो जाए और over voltage protection threshold cross हो जाए तो तब ब्रेकर को कितने सेकंड के बाद बंद कर दिया जाए। फिर ब्रेकर एक्शन टाइम से पहले बंद हो जाता है ताकि सिस्टम को नुकसान से बचाया जा सके। इसी तरह नेक्स्ट फिर under voltage protection value set कर सकते हैं कि कितने कम वोल्टेज होते हैं तो ये हमारा लोड बंद करें। नेक्स्ट फिर इसमें भी Under Voltage रिकवरी वैल्यू, फिर इसके आगे डिले टाइम, फिर इसके आगे एक्शन टाइम सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है इसमें OVER CURRENT प्रोटेक्शन वैल्यू, ये डिसाइड करता है कि कितने करंट लेवल पर ब्रेकर ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाए। ये फीचर इलेक्ट्रिकल सिस्टम को ओवरलोड सिचुएशंस से बचाता है। इस सेटिंग में आप 0.1 एम्पियर से लेकर 63 एम्पियर तक कोई भी वैल्यू सिलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट फिर आप इसमें भी same over current recovery delay time, फिर इसके आगे over current protection action time, फिर इसके आगे continuous over current faults time setting की वैल्यू सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट फिर इसके आगे leakage प्रोटेक्शन वैल्यू की सेटिंग होती है। ये डिसाइड करता है कि कितने मिलीएम्प्स तक कि इलेक्ट्रिक leakage को डिटेक्ट करके ब्रेकर को बंद करना है। ये फीचर इलेक्ट्रिकल सिस्टम और यूजर्स को इलेक्ट्रिक शॉक और खतरात से बचाता है। इस सेटिंग में आप 10 से लेकर 99 तक कोई भी वैल्यू सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर पहले की तरह इसमें भी leakage रिकवरी डिले टाइम, फिर इसके आगे continuous leakage faults time setting की वैल्यू आप सेट कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट इसके आगे वोल्टेज कैलिब्रेशन की सेटिंग, फिर इसके आगे करंट कैलिब्रेशन की सेटिंग और इसके आगे किलो वाट आवर कैलिब्रेशन की सेटिंग कर सकते हैं। इन कैलिब्रेशन सेटिंग्स का मकसद सिस्टम के बरकी पैरामीटर्स को दुरुस्त तरीके से नापना और सिस्टम की परफॉर्मेंस को बेहतर बनाना है। इससे आप सिस्टम की कारकर्दगी को बेहतर बना सकते हैं और दुरुस्त फैसले ले सकते हैं। ये सारी की सारी सेटिंग आपको इसके यूजर मैनुअल में मिल जाएगी कि किस जगह पर कौन-कौन सी सेटिंग्स हैं, आप इसके मैनुअल में बासानी से देख सकते हैं। अगर अपने एक महीने के बाद इसके यूनिट्स को जीरो करना है तो उसके लिए आपको सबसे पहले सेट वाले बटन को पाँच सेकंड तक प्रेस करेंगे।
जब ये सेटिंग में हो जाएगा, फिर अपने पावर ऑन वाले बटन को पाँच सेकंड तक प्रेस करेंगे तो यहाँ पर इसके एनर्जी यूनिट्स यहाँ पर ज़ीरो हो जाएंगे। इस तरीके से आप इसके यूनिट्स को ज़ीरो कर सकते हैं। अगर अपने leakage चेक करनी है कि ये काम कर रही है कि नहीं, तो अपने टेस्ट वाले बटन को प्रेस करना है, तो ये हमारा लोड बंद कर देगा। फिर यहाँ पर 30 सेकंड का काउंट ऑन टाइम शुरू हो जाएगा और इसकी leakage वाले लाइट भी ग्लो करेंगी। फिर ये 30 सेकंड के बाद हमारे लोड को ऑन करेगा। ये थी इसकी सारी की सारी सेटिंग्स जो कि मैंने आपको बताई हैं। अगर आप इस 5in1 Tomzn के ब्रेकर को बाय करना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट swst.pk पर जाकर इसको ऑर्डर कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ऐसी मजीद smart devices home automation वाली प्रोडक्ट की वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल का नोटिफिकेशन ऑन कर लें, ताकि जब भी कोई न्यू वीडियो आएंगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके।